तो दोस्तों, क्या सच में आरसीबी की बॉलिंग वीक है ipl 2024 के लिए? किस तरीके से दिख रहे हैं इनके बॉलर्स ipl 2024 के लिए, इसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। हम बात करेंगे ipl 2024 के लिए आरसीबी की बॉलिंग की, किस तरीके से उनके स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, किस तरीके से उनके वीक पॉइंट है, इसी के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि इसी तरीके के अच्छे अच्छे वीडियोज़ इस चैनल पर आते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि पांच पॉइंट्स के बारे में हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, जहां पर पहले पॉइंट पे हम जानेंगे कि इनके पास कौन से ऑल फास्टर बॉलर्स मौजूद है, यानी कि सभी के सभी फास्टर बॉलर्स के बारे में हम बात करेंगे। दूसरे पॉइंट में मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन सी वीकनेस होने वाली है इस बॉलिंग के साथ ipl 2024 में आरसीबी के लिए। तीसरे पॉइंट में मैं आपको ये बताऊंगा किस तरीके से इनके फास्ट बॉलिंग या फिर जो भी बॉलिंग है वो नजर आ रही है। चौथे पॉइंट में मैं आपको ये बताऊंगा कि इनके स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या हो सकते हैं इस बॉलिंग के साथ। और पांचवें पॉइंट में और लास्ट पॉइंट में मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरीके से अगर इस बॉलिंग के साथ यूज करती है आरसीबी इनको, तो किस तरीके से वो इस साल जो है ट्रॉफी भी उठा सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। नंबर वन पॉइंट के साथ हम स्टार्ट करते हैं। नंबर वन पे जो पॉइंट आता है वो सभी बॉलर्स के बारे में हम बात करेंगे, कौन से कौन से बॉलर्स इनके पास मौजूद है। तो सबसे पहले जो है इनके पास मौजूद है Mohammed Siraj, Reece Topley, Lockie Ferguson, Tom Curran जो कि एक ऑलराउंडर है, लेकिन फिर भी मैंने इस लिस्ट में उनको रख लिया, यश दयाल, साथ ही साथ इनके पास मौजूद है आकाशदीप, वी विजय कुमार वाइशाख, और दोस्तों एक और जो इनके पास बॉलर मौजूद है वो है अल्जारी जोसेफ। तो ये सब इनके फास्ट बॉलर्स है जो कि ipl 2024 में इनके लिए खेलने वाले हैं और किसे चांस मिलेगा ये भी देखने वाली बात होगी। चलिए सेकेंड पॉइंट की अब हम बात कर लेते हैं जो कि है इनकी वीकनेस। इनकी बॉलिंग में क्या वीकनेस इस साल नज़र आ रही है। तो दोस्तों फास्ट बॉलिंग में तो मुझे कोई भी वीकनेस जो है यहाँ पर नज़र नहीं आती है, क्योंकि हाँ भले ही उन्होंने जो है ऑक्शन में उतने अच्छे बॉलर्स नहीं खरीदे आरसीबी ने, तो मेरे हिसाब से इनके जो बॉलर्स है वो बहुत बढ़िया है। लेकिन वीक पॉइंट जो इनका है वो है स्पिन डिपार्टमेंट में। स्पिन में इनके पास कोई नहीं है। स्पिनर बॉलर्स में जो है इनके पास सिर्फ और सिर्फ मयंक दागर है और साथ ही साथ जो एक्सपीरियंस बॉलर है करण शर्मा इनके पास मौजूद है। बाकी कोई भी ऐसा स्पिनर नहीं है जो कि इनके लिए अच्छे से विकेट टेकर का काम कर सकता है, वो भी बॉलिंग में आता है, तो इसी की वजह से मैं आपको बता रहा हूँ। अब इस सब के साथ जो है इनको थोड़ी सी ना थोड़ी सी जो है प्रॉब्लम होने वाली है ipl 2024 में। अब वो देखने वाली बात होगी कि इस प्रॉब्लम के साथ जो है कैसे आरसीबी यहाँ पर जो है हैंडल करेगी सिचुएशन को। लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से अगर इन दोनों का फॉर्म अच्छा रहता है स्पिनर्स का तो वो बात अच्छी होगी। फास्ट बॉलिंग में बाकी मुझे कोई वीकनेस नज़र नहीं आती है, लेकिन स्पिन बॉलिंग में इनकी वीकनेस ज़रूर है। थर्ड पॉइंट की हम बात कर लेते हैं। थर्ड पॉइंट जो है यहाँ पर वो है बॉलिंग किस तरीके से नज़र आ रही है, यह सबसे बड़ा पॉइंट है, इसलिए तीसरे नंबर पे मैंने इसको रख लिया है। दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पर फास्ट बॉलर की, तो जैसे कि मैंने आपको फास्ट बॉलर्स इनके सभी के सभी पहले ही बता दिए फर्स्ट पॉइंट में। तो दोस्तों इनके पास मौजूद है मोहम्मद सिराज जो कि बहुत बढ़िया बॉलिंग करना जानते हैं। वर्ल्ड कप 2023 में इंडिया में ही वर्ल्ड कप हुआ था, वहाँ पर इन्होंने बहुत बढ़िया बॉलिंग की थी। एशिया कप में भी इन्होंने बहुत बढ़िया बॉलिंग की। पिछले साल मोहम्मद सिराज एक ही ऐसे बॉलर थे जो कि आरसीबी के लिए विकेट टेकर का काम कर रहे थे दो के आईपीएल में, और वो भी सभी के सभी ग्राउंड्स पे इन्होंने बहुत बढ़िया अपना फॉर्म दिखाया था आईपीएल में। इस साल भी मेरे हिसाब से ये अपना बहुत ही बढ़िया फॉर्म दिखाने वाले हैं, इसमें कोई भी शक नहीं है। तो इनके बारे में मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा क्योंकि ये टॉप क्लास बॉलर है और ये बहुत बढ़िया तरीके से अपना फॉर्म दिखा सकते हैं। रेसी टॉपली की अगर मैं बात करूं तो ये बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस बॉलर है। इन्होंने जब आरसीबी के लिए पहला मैच खेला तो विकेट भी पहले ही ओवर में ले लिया था, इंजर्ड हो गए, इसी की वजह से बाहर हो गए ipl 2023 में से। इस साल वापस आ रहे हैं, हाइट बहुत बढ़िया है। इस साल न्यू रूल आ चुका है जो कि है बाउंसर दो डाल सकते हैं आप एक ओवर में, जो कि बहुत बढ़िया रूल है। और जो फास्ट बॉलर होते हैं, जो कि हाइटेड बॉलर होते हैं, उनके लिए बहुत ही बढ़िया फायदे वाली बात होती है, तो ये इसका फायदा उठा सकते हैं। और मेरे हिसाब से ये एक प्लस पॉइंट हो सकता है ipl 2024 में rcb के लिए। लॉकी फर्ग्यूसन की अगर मैं बात करूं तो वो भी इसी तरीके के बॉलर है, बहुत बढ़िया बॉलिंग करना जानते हैं, बाउंसर्स इनके पास बहुत बढ़िया है, 150 से ज़्यादा की फास्ट बॉलिंग जो है ये कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया बॉलर है। बॉलर में अगर मैं बात करूं लॉकी फर्ग्यूसन, तो मुझे ऐसा लगता है कि rcb ने अगर कोई अच्छा ऑप्शन में खरीदा तो वो लॉकी फर्ग्यूसन ही थे। न्यूजीलैंड के जो है एक हमेशा के लिए खेलने वाले बॉलर है, इन पे ज़्यादा से ज़्यादा जो भरोसा है न्यूजीलैंड रखती है तो rcb को भी रखना चाहिए। यश दयाल की अगर मैं बात करूँ तो Yash Dayal one of the best bowler है। गुजरात टाइटंस ने जिनको जिन्होंने इनको रिलीज़ किया तो वो भी इनके पीछे पड़े थे ऑक्शन में, लेकिन पाँच करोड़ में rcb ने इनको खरीद लिया। इसी से आप समझ सकते हैं कि यश दयाल की जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा थी उस ऑक्शन में भी। लेकिन फिर भी अगर मैं आपको बता दूं कि यश दयाल को पाँच करोड़ क्यों दिए गए, कोई कोई कहता है कि यश दयाल को इतने ज़्यादा करोड़ नहीं देने चाहिए थे। तो दोस्तों यश दयाल ने जो है डोमेस्टिक लीग में अपना बहुत बढ़िया फॉर्म दिखाया है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। इन्होंने रिंकू सिंह की भी विकेट लिए जिनसे इन्होंने पांच छक्के खाए थे, तो वो आप भूल जाइए क्योंकि इस साल इनका बहुत बढ़िया फॉर्म रहने वाला है। आकाशदीप है जिनका फॉर्म बहुत ही बढ़िया चल रहा है, बहुत बढ़िया मतलब बहुत बढ़िया चल रहा है। तो इन सब बॉलर्स के साथ जो है rcb इस साल जाने वाली है। टॉम करन थोड़े से, टॉम करन इंजर्ड है, अगर उनकी रिप्लेसमेंट rcb ढूंढ लेती है तो वो देखने वाली बात होगी। और बाकी के अल्जारी जोसेफ की अगर मैं बात करूं, उनको ग्यारह करोड़ दिए तो वो काम आएंगे नहीं आएंगे, तो वो काम आएंगे, क्योंकि जैसे मैंने आपको रेसी टॉपली के बारे में बताया था कि वो हाइटेड बॉलर है, वैसे ही ये भी एक हाइटेड बॉलर है और ये हाइट का यूज़ कर सकते हैं दो बाउंसर डाल के एक ओवर में। और rcb की जो पिच है वहाँ पर जो है, मतलब rcb के जो ग्राउंड है, होम ग्राउंड, वहाँ की जो पिच है वहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा बॉल बाउंस होते हुए नजर आ सकता है। लेकिन फिर भी यहाँ पर जो है हाइट का यूज़ करके जो है अल्जारी जोसेफ विकेट टेकर का काम कर सकते हैं। और वैसे इनके पास बेस्ट फिगर भी है आईपीएल की। इन्होंने जो है मेरे हिसाब से छः विकेट कम से कम रन देकर जो है ipl 2019 में लिए थे, तो ये भी एक प्लस पॉइंट है इनके पास। और अल्जारी जोसेफ उतने भी बुरे बॉलर नहीं है जितने खराब जो है इनको बॉलर कहा जा रहा है सोशल मीडिया पे। तो मेरे हिसाब से सभी के सभी बॉलर जो है इनके पास बहुत ही बढ़िया है और मुझे बहुत बढ़िया इनकी बॉलिंग नज़र आ रही है। और दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पर फोर्थ पॉइंट की, मैंने तीसरे पॉइंट में आपको सब कुछ समझा दिया किस तरीके से बॉलिंग नज़र आ रही है, क्योंकि ये थोड़ा बड़ा पॉइंट था अब चौथे पॉइंट की ओर हम बढ़ते हैं, स्ट्रॉन्ग पॉइंट कौन सा होने वाला है इस बॉलिंग के साथ। तो देखिए दोस्तों, जो बैंगलोर का ग्राउंड है वहाँ पर तो आपको वीकनेस के साथ ही जाना पड़ेगा, क्योंकि वो ऐसा ग्राउंड है जहाँ पर जो है फास्ट बॉलर्स को बहुत ही ज़्यादा रन पड़ते हैं और आपको जो है रन खाने भी पड़ते हैं। तो बॉलर कोई भी हो वहाँ पर रन ज़्यादा से ज़्यादा खा ही लेता है, चाहे कोई भी क्वालिटी का बॉलर आप वहाँ पर लाइए, वहाँ पर रन बहुत ही ज़्यादा आते हैं। तो वहाँ पर आप अगर छोड़ेंगे तो दूसरी की जो पिचेस है आईपीएल में जो भी होम ग्राउंड्स हो गए वहाँ पर ये बॉलर्स बहुत बढ़िया फॉर्म दिखा सकते हैं, क्योंकि फास्ट बॉलिंग इनकी बहुत बढ़िया नजर आ रही है। तो एक प्लस पॉइंट होने वाला है, स्ट्रॉन्ग पॉइंट होने वाला है। और दूसरा जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट होने वाला है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, हाइटेड बॉलर इनके पास बहुत ज़्यादा है और वो जो है बाउंसर डाल के इस साल नया रूल है उसका यूज़ बहुत बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। टॉम करन अगर वापस आ जाते हैं तो वो भी बहुत बढ़िया तरीके से इस चीज़ का यूज कर सकते हैं। तो ये एक सेकेंड स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। और जो थर्ड स्ट्रॉन्ग पॉइंट है वो है वो है वर्ल्ड कप एक्सपीरियंस बॉलर्स का इस टीम में होना। अब वैसे तो हर टीम में ही बहुत सारे बॉलर्स हैं जो कि वर्ल्ड कप खेल चुके हैं, लेकिन जो लॉकी फर्ग्यूसन है, रेसी टॉपली है और जो साथ ही साथ मोहम्मद सिराज है, अब उनको एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा आ चुका है और इसी पिचेस पे जो है, इन्हीं पिचेस पे उन्होंने वर्ल्ड कप 2023 में बहुत ही बढ़िया अपना जो है फॉर्म दिखाया है। तो ये बहुत बढ़िया स्ट्रॉन्ग पॉइंट जो है आरसीबी के लिए हो सकता है। इस साल मुझे ऐसा लगता है कि ये जो तीन बॉलर्स मैंने आपको बताए, रेसी टॉपली, लॉकी फर्ग्यूसन और साथ ही साथ मोहम्मद सिराज, ये इनके लिए मोस्ट विकेट टेकर हो सकते हैं, जो कि बहुत बढ़िया बात होने वाली है। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं लास्ट पॉइंट की, जो कि होने वाला है यूज़ किस तरीके से कर सकती है आरसीबी इन बॉलर्स के साथ और किस तरीके से इस साल जो है बहुत बढ़िया अपना फॉर्म दिखा सकती है। तो मेरे हिसाब से जो है आरसीबी को एक ओवरसीज फास्ट बॉलर ऐसा अपना सेलेक्ट कर लेना है जो कि उनके लिए बेस्ट हो। देखिए ये जो ओवरसीज का स्लॉट होने वाला है वहाँ पर थोड़ी सी थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि तीन ओवरसीज प्लेयर इनके फिक्स है, जो कि है कैमरॉन ग्रीन, फैफ डुप्लेसिस और ग्लेन मैक्सवेल। अब चौथा जो स्लॉट बचता है ओवरसीज प्लेयर का वो तो एक फास्ट बॉलर ही होगा। तो यहाँ पर जो है रेसी टॉपली, अल्जारी जोसेफ और लॉकी फर्ग्यूसन में से एक जगह आ, मतलब एक को जगह मिलेगी। ये ये देखने वाली बात होगी किसे जगह मिलेगी, लेकिन तीनों में से एक को ही इनको यूज़ करना चाहिए, क्योंकि अगर हर मैच में ये बदलाव करते रहेंगे तो फिर ये इनके लिए बहुत ख़राब बात हो सकती है। तो यूज़ तो इनके लिए एक अच्छा ही होगा जो कि होने वाला है। एक ही ओवरसीज बॉलर के साथ जाइए जो कि अच्छा फॉर्म दिखा रहा है। हाँ, एक दो मैचेस में आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ एक दो मैचेस में ही कीजिए, क्योंकि आपको जो है एक ही बॉलर्स के साथ जो है ipl 2024 में जाना पड़ेगा। बाकी इंडियन ऑप्शंस पे इनके पास यश दयाल और मोहम्मद सिराज जैसे बॉलर्स मौजूद है, तो वहाँ पर तो कोई टेंशन नहीं है। बस इनको यूज़ करना है तो फिर ओवरसीज फास्ट बॉलर का ही करना है। तो दोस्तों मैंने जो है सभी पॉइंट्स आपको क्लियर कर दिए किस तरीके से आरसीबी की बॉलिंग इस साल नजर आ रही है। थोड़ा लंबा वीडियो हो गया लेकिन आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप आरसीबी के फैन है तो कमेंट करके बताइए किस तरीके से आपको ये वीडियो लगा, और अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। और अगर आपको जानना है कि आरसीबी की टीम इस साल किस तरीके से नजर आ रही है, जिसपे मेरे हिसाब से थर्टी के व्यूज है मेरे वीडियो पे, तो उस वीडियो का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ एंड स्क्रीन पे भी आपको वीडियो देखने को मिल रहा होगा, उस वीडियो को भी जरूर देख लेना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.